सो गाइस आप देख सकते हो plants कैसे सूख गए।
देखो ये सूख गया, ये सूख गया। What's up everyone, welcome back to my YouTube channel. I hope you all are doing great. मैं भी बिल्कुल अच्छी हूँ। तो आप सोच रहे हो कि मैं ऐसे क्यों करी, तो आज मैंने पूरा दिन काम किया। बहुत घर गंदा गंदा पड़ा था, घर बहुत गंदा पड़ा था गाइज। <clears throat> जो मेरी मेड है उसके साथ अगर आप लग के काम नहीं करते हो तो वो पता ही है ना काम कैसा होता है, तो मुझे लगना पड़ा था। आप देख सकते हो अभी भी इतना सारा कपड़ा निकाल के मैं रखी हूँ, ये सबको वॉश करवाना है। तो अभी शाम के सात बज रहे गाइस, एक मिनट, <clears throat> शाम के सात बज रहे हैं। और मैं आप सबको बता दूं, मैं ये ब्लॉग शुरू कर दी हूँ क्योंकि मैंने न्यू ईयर पार्टी आप सबके साथ सेलिब्रेट नहीं किया गाइस, क्योंकि आप अकेले हो तो होते हो तो कोई मीन नहीं होता है ना न्यू ईयर सेलिब्रेट को, जो अकेले क्या ही कर लोगे, फ्रेंड्स भी होना चाहिए, पर वैसा कोई फ्रेंड्स नहीं। मेरी तरफ से बस आपको यही कहना, wish you very happy new year to all of you guys. ईश्वर आप सभी का जो ड्रीम है वो फुलफ़िल करे। आप लोग बहुत मेहनत करो, मेहनत करोगे तभी ड्रीम पूरा होगा, ऐसे तो हो नहीं सकता, ट्रू। तो आप स्वस्थ रहें, आप लोग मस्त रहें और करेंगे, सबका ड्रीम पूरा करेंगे, पर मेहनत ज़रूर करना। हाँ तो या तो हाँ गाइज़, अभी शाम के सात बज रहे हैं और मेरा तो गाइज़ मैं बता दूं, मैं इतने दिन घर पे थी तो ये घर तो आपको पता होगा कैसा होगा, घर तो गंदा है, उसके साथ साथ मेरे जितने भी plants है वो सारे सूख गए। It's really sad for me guys, बहुत बुरा लगता है मुझे plants एनिमल्स से इतना ज़्यादा प्यार, इतना ज़्यादा प्यार मैं बता नहीं, शायद मैं बता, मुझे खुद से भी ज़्यादा मुझे ना एनिमल होता है या plants, नेचर नेचर की तरफ मैं जाती हूँ ना तो मुझे ऐसा लगता है यहीं पे रह जाऊँ, ऐसा फील होता है। तो मैं आप सबको दिखाती हूँ मेरे plants के हालात कैसे हैं, चलो दिखाती हूँ। सो गाइस आप देख सकते हो plants कैसे सूख गए। मेरे घर आने अभी एलोवेरा तो मेरा बहुत प्यारा है यार, ये सूखता नहीं है। money plant भी काफ़ी सूख गया उससे, और ये भी उड़हुल का फूल कहते हैं, ये भी बहुत सूख गया, पर पानी दे के अभी मैं इसे ज़िंदा कर रही हूँ। तो यहाँ का plant कैसा पतला सा हो गया, देखो ये सूख गया, ये सूख गया, ये सब कचरा भी इसमें भर के रखी हुई, इसमें भी सारा सूख गया गाइस। इतना बुरा लगता है ना plants को ऐसे देखकर। यही तो है मेरा साथ देने वाला, और कौन है गाइस। मुझे plants एनिमल से इतना ज़्यादा प्रेम है, इतना ज़्यादा मोहब्बत है, इतना ज़्यादा love है, मैं बता नहीं सकती। मैं ऐसे बिल्कुल भी नहीं देख सकती। तो भैया तो <clears throat> actually क्या हुआ था कि कल मैं भैया को फ़ोन की थी जो plants देने आते हैं मुझे, तो वो कल किसी कहीं और चले गए थे, किसी और सेक्टर में चले गए थे, तो इधर रहते तो वो आ जाते देने को। तो बोले थे मैडम मैं कल शाम सात बजे तक आऊँगा, मैं फ़ोन कर दूँगा। तो उनका फ़ोन भी आ गया। अब मैं चलती हूँ, दिखाती हूँ <clears throat> भैया कौन कौन सा plant लेके आए हो, मैं कौन कौन सा plant लूँगी। तो भैया यहाँ ट्राई करें कि मेरे plant में वो पॉट में आ जाए। थोड़ा मिट्टी और कवर कर दीजिएगा भैया, मिट्टी होगा ना?
मिट्टी है।
हाँ तो और कवर कर दीजिएगा। ये सारे plant लियो गाइस। भैया हैंगिंग का कोई plant होगा क्या?
हैंगिंग वाला स्पाइडर है ना।
स्पाइडर दिखाइए कैसा।
और मिट्टी डालो मैडम।
नहीं बस ज़्यादा नहीं,
इंदौर में तो मैडम सिर्फ यही है वाला है मेरे पास अभी।
ये तो बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाता है, धूप लगाने के बाद भी। कुछ अच्छा नहीं है जो ठोस रहा है ऐसा कुछ।
ये वाला देखिए ना, ये वाला पत्ती है।
ये बड़ा हो जाएगा ना भैया, ये छोटा है ना मेरा।
नहीं ज़्यादा बड़ा नहीं होगा मैडम, इसी हाइट में रहेगा ये।
नहीं नहीं ये छोटा है ना मेरा पॉट तो छोटा है।
हाँ, फिर भी छोटा है।
हाँ उस हिसाब से बताइए।
ये सदाबहार ले लीजिए,
सदाबहार ये क्या है?
ये डेली फूल खिलता है।
वो दिख ही नहीं रहा, मैं क्या लगाऊं।
नहीं मैडम, ये सदाबहार फूल है, ये बड़ा हो जाएगा तुरंत ही इसमें।
इसमें फूल आता है क्या घर?
हाँ हमेशा।
तो गाइस देखो कितना प्यारा लग रहा है plants. <clears throat> तो मैंने एक ये लिया रबर plant, फिर एक ये कौन सा plant है मुझे नेम याद नहीं है, आप लोग को होगा तो प्लीज़ कमेंट्स करके बता देना। और एक लिली फूल लियो जो मैं ये बाहर लगाऊंगी। और ऑफकोर्स मेरी तुलसी माता रानी भी सूख गई थी, तो फाइनली मैं इन्हें भी लेकर आ गई हूँ। इनके बिना तो मेरा घर बिल्कुल ही अधूरा है, बिल्कुल ही अधूरा है। इसके लिए मैं एक plant <coughs> और भी लेकर आई हूँ, लेकिन वो बोले एक दो दिन में मैं दूंगा, अभी तो उनके पास नहीं था। फिर मैं सोची कि चलो अभी ये बचा हुआ है, अब मैं इसे फेंक नहीं सकती। I know कि दिखने में बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है, सूख गया है सारा पत्ता यहाँ से, बहुत वो घना था। लेकिन जब तक ये पूरी तरह से मतलब समझ जाओ अगर नहीं होता है तब तक मैं इसे एज it is रखूँगी। तो ये रहा मेरा plant. I hope कि आपको मेरा ये सारा क्यूट सा plant बहुत पसंद आया होगा गाइज। अगर पसंद आया होगा तो क्या करना है, कमेंट्स करना है, राइट? तो कमेंट्स करो कैसा।
तो फाइनली ये हो गया। Now I am very happy guys, क्योंकि मुझे ऐसा कुछ लग रहा था कि लाइफ में कुछ मिसिंग है। जब भी मैं ये रूम आती थी, जब भी उधर देखती थी तो ऐसा सूखा सूखा plant ऐसे भी घर पे नहीं होना चाहिए, बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। plant सूख गया हो तो उसे हटाकर उसे न्यू, और खाली जो वो पॉट होता है ना वो भी देखना अच्छा नहीं होता। तो जो भी रखते हैं ऐसे प्लीज़ उसे उसमें plant करके रखें या फिर उसे बाहर रखते हैं। घर पे बिल्कुल खाली पॉट नहीं रखना चाहिए, राइट। तो अभी मैं जा रही हूँ गाइज़, सब्जी नहीं है तो कुछ सब्जी लेकर आऊँगी, फिर खाना बनाऊँगी, फिर खाऊँगी, फिर सो जाऊँगी। तो ये ब्लॉग को मैं यहीं पर एंड करती हूँ। I hope कि मेरा ये ब्लॉग आप सभी को पसंद आया होगा। I know थोड़ा छोटा है पर I am sorry guys, आगे मैं क्या ही बनाऊँ <clears throat> क्योंकि कुछ ऐसा बना नहीं रही हूँ, लेकिन नेक्स्ट ब्लॉग में कुछ स्पेशल बनाने वाली हूँ जो आपके आप सबके साथ शेयर करूँगी। तो please do like share and subscribe my YouTube channel which is Mallika Singh. अब अपना ख्याल रखें और अपनों का ख्याल रखें। बाय।